हेलो दोस्तों फिर से आपका सौगत करता हूँ टेक गुरुजी के इस नए पिसोड में मेरा नाम है सुधीर पटेल तो दोस्तों इस एपिसोड में आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके स्मार्टफोन में कैमेरा है तो फोटो गीसने के अलावा भी आप ऐसे साथ इंपोर्टन चीज़ कर सकते हैं जो अब तक आपको नहीं पता होगा तो दोस्तों इस एपिसोड में आपको कुछ ऐसे साथ इंपोर्टन चीज़ बताने वाला हूँ जो आप अपने स्मार्टफोन से कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों में आपको बताता हूँ कि वो कौन से साथ इंपोर्टन काम है जो आप अपने स्मार्टफोन से कर सकते हैं बताने से पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट अगर आपने हमारे टेक गुरुजी चैनल को आप तक सब्सक्राइब ने किया तो प्लीज सब्सक्राइब किजिएगा तो दोस्तों आपको कुछ ऐसे ट्रिक बताने वाला जिसकी मदद से आपने कैमरे को और भी ज्यादा यूसफुल बना सकते हैं तो दोस्तों इसमें सबसे पहला है कि आप किसी भी भासा को किसी भी लेंग्वेज में ट्रांसलेट कर सकते हैं इसमें दोस्तों आप किसी भी विदेसी भासा को किसी sign या फिर menu या text को आप किसी भी भासा में translate कर सकते हैं और वो आपकी भासा में कर देगा जियां दोस्तों camera की मदद से आप translate कर सकते हैं किसी भी language में और ये काम होगा दोस्तों Google Translate की मदद से इसके दोस्तों आपके mobile phone में एक application है जो कि Google translate करके आपको मिल जाएगा Play Store से आपको उसको download करना होगा तो आप इस app की मदद से आप किसी भी language को अपने language में convert कर सकते हैं दोस्तों इस application का कुछ drawback है कि कुछ ऐसे भासाएं हैं कुछ ऐसे language जिनको वह convert नहीं कर पाएगा लेकिन कुछ ऐसे भी applications हैं जैसे कि ट्रेक्स ग्रेबर या फिर ट्रांसलेटर और वेगो जिनकी मदद से आप अपने भासा में convert कर सकते हैं उसके बाद दूसरा है documents scanning जियां दोस्तों आप अपने phone को as a scanner की तरह भी इस्तिमाल कर सकते हैं जिसमें दोस्तों आपकी जो भी documents होंगे आप उसको scan करके रख सकते हैं या फिर किसी को send कर सकते हैं दोस्तों आप जो documents में मुझूदा जो टैक्स है उसको आप edit भी कर सकते हैं दोस्तों Google Drive के android app में भी scanning के functions हैं तो आपको अलग से कोई भी app download करने की जरूत नहीं है दोस्तों iOS users के मैं बात करूंगा तो ever not scannable के इस्तिमाल करके आप scan कर सकते हैं इसके अलावा आपके पास android version और ISO के लिए cam scanner सबसे अच्छा option है उसके बाद scan boot भी एक अच्छा option है जो आप ट्राई कर सकते हैं यह अच्छा application है जो की camera की मदद से आपका scanning का काम कर सकता है और तीसरा app है दो की बहुत ही मज़िदार और बहुत ही interesting app है वो है आपको आसमान से तारे देखना जी यह दोस्तों आप इस app की मदद से और आपकी camera की मदद से आपको उपर जो तारे हैं उसके बारे में पूरी information मिल सकती है तो यह कैसे काम करेगा दोस्तों आपको application के बारे में बताता हूं तो दोस्तों आप अपने phone में एग्रिमेंटेट या फिर मिक्स reality app के साथ और मज़दार बन सकते हैं तो दोस्तों एक application की बात करना जो की sky view है आपको android या फिर ios form में मिल जाएगा तो जैसी आप इस application को install कर लेते हैं तो आपको camera को आसमान की तरफ करना है और इस से आप तारों की पहचान कर सकते हैं वो भी दोस्तों बिना telescope के तो दोस् तो जरूर आपको इस application का अपने camera के साथ जरूर मज़ा उठाना चाहिए और अगर मैं इसके तरह के अगर application की मैं बात करूंगा तो आपको wiki tube एक application जो आपको android या फिर ios form में मिल जाएगा या फिर bleeper करके एक app है वो भी android ios form में है आप इसको भी try कर सकते हैं उसके product के बारे में पूरी जानकारी पास सकते हैं अगर आप उस बार कोड को scan करते हैं तो आप आसान तरीके से उस product के बारे में पूरी information आपको मिल जाएगी तो दोस्तों ऐसे बहुत सरे application है जिसकी मदद से आप बार कोड में छुपे वे उस code को एक text में बदल देगा जो कि इंट्रेस्टिंग है वो है security camera इसमें दोस्तों एक आपको बताता हूं चाहता हूं कि अगर आपके पास दो ऐसे phone है और जिसमेंजे आप एक phone को इस्तमाल नहीं करते हैं और जो आपको लगता है कि वह पुराना हो चुका है लेकिन वह android phone है तो वह आप दोस्तों उस smartphone को एक security camera में बदल सकते हैं इसके लिए आपको security camera app नाम का एक application है वो आपको download करना होगा इसके मज़स से दोस्तों आप अपने पुराने phone को wifi से जोड़कर आप कहीं पे भी रख दें और दूसरा smartphone या फिर computer पर आप उस phone के camera में जो photo दिख रही होगी जो video दिख रही होगी live आप सकते हैं और उससे record कर सकते हैं तो यह भी दोस्तों काफी अच्छा function है application का नाम मैं बता दिया आप उसको install कर लीजिए play store में आपको मिल जाएगा आसान तरीके से उसको छटा application है जो कि विजूल सर्च दोस्तों यह बहुत ही interesting application है अगर मैं दोस्तों अगर एक दो साल पूर Google तो आपको automatically एक application मिल जाएगा आप उसको download कर लीजिए तो जैसे आप इसको download करके install कर लेते हैं तो इसका function में बताता है काम कैसे करता है दोस्तों यह application की मदद से आप सपोस्पोस मानी कि आपने मैं example देता हूँ आपने Mount Turbo की एक photo रखी है या फिर ताजमल की कोई photo रखी है या फिर दोस्तों इंडिया की किसी पार्ट किसी location का आपके पास कोई photo है तो आप जब इस photo को उस smartphone के camera के पास लेके आएंगे तो automatically बता देगा कि यह location कहां पे है और यह photo कहां की ली गई है पू जगों की चिन कर सकते हैं निसानी दे सकते हैं तो बहुत सारे एप हैं जिन में आप अपने आसपास की location को पिंग पॉइंट कर सकते हैं camera में आपको जो जगह दिख रही होगी उसके बारे में जानकारी मिल जाएगी तो दोस्तों एक application है जिसकी में आपको बात करूँगा थो वह यह application है इसी तरीके से काम करता है विक्यूट्व और लेयर application भी दोस्तों इसी तरीका से काम करते हैं तो दोस्तों आपके camera के कुछ साथ ऐसे features जो की photo घिषने के अलावा भी काम कर सकते हैं आप तो दोस्तों आई होप यह वीडियो आपको पसंद आया रहेगा किसी किसी भी चीज़ से आपको डाउट हो तो प्लीज मुझे कमेंट कीजेगा और हम आपके डेफिनेटली एल्प करूँ तो चले दोस्तों मिलता हूं को नेक्स वीडियो में कुछ नए इंट्रेस्टिंग और नौल बातों के साथ थैंक्यू थैंक्यू सो माच